गुलाब के पौधा में जितना न्यू न्यू ब्रांचेस आते हैं उतना ही न्यू न्यू बड्स बनता है और उतना ही फूल खिलता रहता है। उसके साथ साथ आपको ये भी देखने को मिलेगा कि प्लांट आपका बहुत ही अच्छा ग्रो कर रहे हैं, न्यू न्यू बड्स आ रहे हैं, न्यू न्यू ब्रांचेस आ रहे हैं, पर हर ब्रांच में आपका बड्स नहीं आ रहे हैं। जिस न्यू न्यू ब्रांच में रोज़ बर्ड नहीं आते हैं उसको बोलते हैं ब्लाइंड सूट। देखिए आपको दिखा रही हूँ मेरा इस rose plant में कितना बढ़िया ग्रोथ चल रहे हैं। मेरे को बहुत खुशियाँ मिल रहे थे जब ये नया ब्रांच एक साथ मेरे को मिला था। पर देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको दिखा रही हूँ हर न्यू ब्रांच में कितना सारा कलियाँ बन रहे हैं। पर इसके साथ साथ मैंने आपको ये भी दिखा रही हूँ कि देखिए यहाँ पे नया ब्रांच तो बन रहे हैं। देखिए यहाँ पे न्यू ब्रांच न्यू कलियाँ, न्यू ब्रांच न्यू कलियाँ। उसके बाद यहाँ पे भी देखिए आप बर्ड्स दिख रहा है न्यू ब्रांच के साथ साथ। और एक आपको दिखा रही हूँ, देखिए पीछे यहाँ पे भी न्यू ब्रांच के साथ न्यू कलियाँ आपको दिखा रही हूँ। पर इसके साथ साथ देखिए आपको ये भी दिखा रही हूँ, देखिए यहाँ पे कोई कलियाँ नहीं है, यहाँ पे भी कोई कलियाँ नहीं है। और भी दिखा रही हूँ अंदर के तरफ, देखिए इसमें भी न्यू ब्रांच है बहुत सारा, पर कलियाँ एक भी नहीं है। तो इसी को ही बोलता है rose blind सूट। तो इसका क्या कारण है, क्यों न्यू ब्रांच में आ, हमारा कलियाँ नहीं बन पा रहे हैं, उसी के बारे में हम डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स इसके कुछ रीज़न है। एक नंबर रीज़न है कि आप प्लांट को अच्छा से सनलाइट आपको देना पड़ेगा। फाइव टू सिक्स आवर्स गुलाब का पौधा में सनलाइट चाहिए ही चाहिए। उसके बाद न्यूट्रिशन का कमी। गुलाब एक हेवी फीडर है, आपको हर मंथ हर हफ्ता आप चाहिए भी दे सकते हैं, कुछ ना कुछ न्यूट्रिशन इनमें देना ही पड़ेगा। उसके बाद फ्रेंड्स जब गुलाब का जो सॉइल है उसको चाहिए एसिडिक सॉइल। उसके नेक्स्ट पॉइंट है माइक्रो न्यूट्रिएंट का कमी। और लास्ट पॉइंट है इंसेक्ट का अटैक, पेस्ट अटैक। तो आपको क्या करना है, प्लांट को अच्छे से गुड़ाई करके अच्छे से फर्टिलाइज करना है। देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ फ्रेंड्स, जैसे मैंने साइड साइड से अच्छे से गुड़ाई कर लिया। उसके बाद मैंने यहाँ पे कुछ fertilizer लिया है, मैं आपको दिखा रही हूँ। देखिए मैंने यहाँ पे लिया है एप्सम सॉल्ट, फंगिसाइड, नीम खली, थोड़ा सा चाय का पत्ती जो सॉइल को एसिडिक बनाएगा। उसके बाद रॉक फॉस्फेट, रॉक फॉस्फेट इसका रूट ग्रोथ को बहुत अच्छा से आगे बढ़ाएगा। और जो एप्सम सॉल्ट है, प्लांट का कोई शौक लगे उसका कम, कोई कमी हो तो उसका कमी को पूरा करेगा। उसके साथ मैंने लिया है ये leaf compost. Leaf leaf compost में भी बहुत सारा माइक्रो न्यूट्रिएंट भी पाया जाता है। और उसके बाद सारा फर्टिलाइज करने के बाद यहाँ पे मैं दूंगी सीवीड्स fertilizer. मेरे पास लिक्विड फॉर्म में है, आप ग्रैनुअल फॉर्म में भी यूज़ कर सकते हो।
माइक्रो न्यूट्रिएंट के लिए मैं सीवीड्स का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो माइक्रो न्यूट्रिएंट कोई पाउडर हो वो भी आप यूज़ कर सकते हो। सारे fertilizer को मैं एक साथ मिला लूँगी और इसके साथ मैं लीफ कंपोस्ट का भी मिला लूँगी। और उसके बाद जो गमले के किनारे किनारे पर हमने मिट्टी को हटाया था तो साइड साइड्स पे इसको डाल दूँगी। देखिए फ्रेंड्स, मैंने डाल दिया और आप क्या करेंगे, अच्छा से मिट्टी के साथ इसको मिला लेंगे। पर आपको ध्यान रखना है जो मेन तना है, मेन स्टेम है, इसमें कुछ आप कोई fertilizer आपको नहीं देना है, ना इनमें कोई गुड़ाई करना है। ऐसे दूर दूर से ही आपको सारा काम करना है। हर 15 डेज बाद बाद आप rose plant को fertilizer करिए तो आपका प्लांट में कभी ब्लाइंड शूट आएगा ही नहीं। प्लांट में पूरा एनर्जी रहेगा बर्ड्स लाने में, फूल खिलाने में। अब मैं डालूंगी सीवीड्स लिक्विड fertilizer. देखिए मैंने एक कप लिया है, इसमें मैं डाल रही हूँ सीवीड्स लिक्विड, बस इतना ही डालना है। इसके साथ मैं अच्छे से पूरा कप भर के पानी डालूंगी। फ्रेंड्स, आपको ज़्यादा पानी यहाँ पे लेना नहीं है, क्योंकि ज़्यादा पानी लेंगे तो आधा पानी तो गमले के नीचे से ही बह के चले जाएगा, तो आपका फल वेस्ट हो जाएगा सारा fertilizer. तो उतना ही पानी आप मिला दीजिए कि गमले के अंदर अंदर ही ये बना रहे। इसके साथ साथ हमारा मिट्टी का काम हो गए फ्रेंड्स। अब हम करेंगे फोलियर स्प्रे। पर अब तो दोपहर का टाइम है, बहुत धूप है, तो अब मैं नहीं करूँगी। थोड़ा सा मैं देखूँगी चार साढ़े चार बजे के आसपास, जब थोड़ा धूप कम हो जाएगा फ्रेंड्स तभी करूँगी। शाम का टाइम है और मैं आ गई गार्डन में। अब मैं स्प्रे करूँगी एक ऑर्गेनिक इंसेक्टिसाइड। इसलिए स्प्रे कर रही हूँ फ्रेंड्स, कभी-कभी ब्रांच का जो टिप्स में ना, जहाँ पे बर्ड्स निकलते रहते हैं वहाँ पे कभी-कभी इंसेक्ट का अटैक होता है, पेस्ट अटैक होता है, तो कलिया को बर्ड्स को आगे बढ़ते नहीं देता है। मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ काका इंसेक्टिसाइड। आप देखे होंगे मेरा पिछले तीन चार video में कंटिन्यू मैं इसी इंसेक्टिसाइड को यूज़ कर रही हूँ। मेरे को तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है ये। तो फ्रेंड्स, जब भी आपका rose plant में कोई नया शूट निकल रहे हैं, नया ब्रांच निकल रहे हैं, आप अच्छे तरीके से चेक करना। जैसे आपको ब्लाइंड शूट दिखे आप तुरंत इस ट्रीटमेंट को अपनाइए। उम्मीद करती हूँ इस video आपको ज़रूर हेल्प में आएगा। तो प्लीज़ video अच्छा लगे, आपको हेल्प में आए तो मेरे को कमेंट करके बताना, मेरे को भी मोटिवेशन मिल जाएगा। और video अच्छा लगे तो लाइक कर देना और मेरे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर करना फ्रेंड्स। इस video को यहाँ पे एंड करती हूँ फ्रेंड्स। इसका अपडेट video मैं दूसरा video के साथ दिखाऊंगी, नहीं तो video बहुत ही लंबा हो जाएगा और टाइम बहुत ही लगेगा इसमें, तो आपको ट्रीटमेंट करने में भी लेट हो जाएगा। Bye, thank you, take care friends.